देखिए, अगर आपका Neckband आपके फ़ोन से connect है बट connect होने के बावजूद उसमें से आवाज़ नहीं आ रही है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें, इस video में मैंने बताया है, तो video बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। देखिए, connect होने के बावजूद भी आवाज़ नहीं आती है तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सिंपली सबसे पहला स्टेप क्या करना है, अपने Neckband को ऑफ कर देना है। यहाँ से पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करना है, पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करके इसे ऑफ कर देना है। तो इसे आप टर्न ऑफ कर दीजिए, तो ये ऑफ हो गया है, ठीक है। अब इसको यहाँ से वापस ऑन कर लेना है। तो अब सिंपली इसे वापस से connect कीजिए और चेक कीजिए आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या फिर नहीं। तो अगर इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है तो यहाँ पर ज़्यादातर चांसेस हैं कि आपके, आपका जो फ़ोन है उसमें कुछ बग है, कुछ एरर है। तो फ़ोन में भी ब्लूटूथ प्रॉब्लम हो जाती है जिसकी वजह से हमारे Neckband, ईयरबड्स इनमें आवाज़ नहीं आती है। तो उसे सही करने के लिए सिंपली आपको फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है और उसके बाद यहाँ पर आपको ब्लूटूथ में आ जाना है। ब्लूटूथ में आने के बाद यहाँ पर ब्लूटूथ को टर्न ऑफ कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर इसके बाद नीचे आना है और कनेक्शन एंड शेयरिंग आपको ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा reset WiFi mobile networks and Bluetooth. तो यहाँ पे आपको reset WiFi mobile networks and Bluetooth पे आ जाना है और देखिए यहाँ पर आपको सिंपली अपने ब्लूटूथ की जो गलत सेटिंग्स है उसे डिफ़ॉल्ट में लाना है। तो उसके लिए यहाँ पर जो भी गलत सेटिंग्स है उन्हें रीसेट कर देना है। डरना नहीं है, यहाँ पर आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। बेफिक्र होके आप यहाँ पर ब्लूटूथ की जो गलत सेटिंग्स है उन्हें यहाँ से रीसेट कर दें और उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। और एंड में अगर इससे भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो हो सकता है आपके हार्डवेयर में कुछ इशू है, यानी कि आपके Neckband के हार्डवेयर में कुछ इशू है, या तो ये कहीं गिर गया है या इसके अंदर पानी चला गया है। तो बोट अगर आपका, अगर यह Neckband वारंटी में है और ये बोट का है तो बोट में क्या है, अगर वारंटी में है तो आप सर्विस सेंटर जाएंगे तो आपको ये न्यू, न्यू दे देंगे, ये रिप्लेस करके अपने पास रख लेंगे वो आपको और न्यू दे देंगे वो, तो आपकी प्रॉब्लम फ्री में सॉल्व हो जाएगी। बट वारंटी में नहीं है तो आपको सर्विस सेंटर जाना होगा, वो 300 से 500 रुपये के अंदर में इसे रिपेयर करके देंगे। तो कुछ पूछना है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा। video पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।